Hello and welcome to Amy Crazy Tadka मेरा नाम है अमृता। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ, जो आपकी बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। मेरे चैनल पे आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टिप्स मिलते रहते दोस्तों, वो भी रोज। इसीलिए अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी कर लीजिए और बेल आइकन के साथ, ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस मेरी आपको सबसे पहले मिल जाएँगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
शादी के लिए यदि आप अपने बॉडी के लिए स्पेशल पैक की तलाश में हैं तो ये वीडियो को एंड तक के ज़रूर देखें। और दोस्तों, केवल शादी नहीं, कई सारे ऐसे फ़ंक्शंस, इवेंट्स होते हैं जिनके लिए हमें ब्यूटी पार्लर जाने की ज़रूरत पड़ती है। तो आज के इस वीडियो में जो मैं रेमेडी आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, इसके इस्तेमाल से आपको ब्यूटी पार्लर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक चम्मच बेसन। बेसन क्या करता है दोस्तों? बेसन सन टैन को रिमूव करने में हमारी मदद करता है, साथ ही हमारी रंगत को साफ कर हमारी त्वचा को मुलायम बनाता है। साथ ही बेसन एक्सेस ऑयल को भी रिमूव करता है। और ये जो छोटे-छोटे से बेसन के जो कण होते हैं ना दोस्तों, ये हमारे चेहरे पर से मृत कोशिकाएँ यानी कि डेड स्किन सेल्स को हटाने का काम करते हैं। अब उसके बाद जो अगला इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पे ले रही हूँ वो है एक चम्मच गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा आपके चेहरे पर से डर्ट, सन टैन, गंदगी को भी रिमूव करता है। अब इसमें हम मिलाएंगे करीब एक छोटा चम्मच नींबू का रस। नींबू के इस्तेमाल से हमारे त्वचा पर से जो दाग धब्बे होते हैं वो भी हट जाते हैं। साथ ही यदि झाइयाँ यानी कि पिगमेंटेशन की परेशानी है वो भी जड़ से समाप्त हो जाएगी। नींबू में जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो कि हमारे चेहरे की रंगत को निखारने का काम करता है। और तो और ये एंटी एजिंग का भी काम करता है, यानी कि हमारे चेहरे पर समय से पहले झुर्रियों को आने नहीं देता है। अब इस पैक को मिक्स करने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ दही यानी कि कर्ड। दही क्या करता है दोस्तों? दही जो है हमारे चेहरे को धूप से होने वाले डैमेज से बचाने का काम करता है। साथ ही साथ दही एंटी एजिंग का भी काम करता है, हमारे चेहरे पर समय से पहले झुर्रियों को आने ये नहीं देता है। तो यहाँ पर इस पैक को बनाने के लिए एक बड़े चम्मच दही का मैंने इस्तेमाल करा है। खूब अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स कर ले और मिक्स करने के बाद ये जो पैक हमने बना करके रेडी किया है दोस्तों, इसे आप अपने चेहरे पर भी लगा सकते हैं, अपने पूरे शरीर पर भी लगा सकते हैं। इसे कैसे लगाना है, कब लगाना है, सारी डिटेल्स आगे इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करूंगी। इसे लगा कर भी बताऊंगी ताकि आपको डिटेल में जानकारी मिल सके। लेकिन लगाने से पहले एक सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट हम इसमें मिलाने वाले हैं दोस्तों, वो है हल्दी पाउडर। हो सके तो यहाँ पे किचन वाली हल्दी इस्तेमाल ना करें दोस्तों, आप कसूरी हल्दी का इस्तेमाल करें। कसूरी हल्दी हमारे फेस के लिए, स्किन के लिए बेहद ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर में आपको ये मिल जाएगी। लेकिन अगर मान लीजिए आपके पास कसूरी हल्दी इस वक्त नहीं है तो कोई बात नहीं, आप हल्दी को स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप डालना ही चाहें तो आप थोड़ी सी किचन की हल्दी भी डाल सकते हैं अगर आपके पास कसूरी हल्दी नहीं है तो। ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी हमारी बन करके तैयार हो गई है।
अब इसे कैसे लगाना है, चलिए वो भी फटाफट से देख लेते हैं। इस पैक को आप अपने चेहरे पर भी लगा सकते हैं, अपने पूरे शरीर पर भी लगा सकते हैं। जब भी आप दोस्तों नहाने जाएं, नहाने से पहले आप इस पैक को लगाएं। जैसे हम कोई सोप लगाते हैं ना, बस उसी तरीके से आपको इस पैक को अपने चेहरे पर, पूरी बॉडी पर लगाना है। इससे सन टैन जो है ना सिर्फ आपके चेहरे पर बल्कि पूरी बॉडी पर जो हमारे इफेक्ट होता है सन टैन का, वो बिल्कुल रिमूव हो जाएगा। आपको इसे केवल लगाकर छोड़ नहीं देना दोस्तों, हल्के हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में आप मसाज ज़रूर करें। इस रेमेडी से बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप सन टैन को रिमूव कर सकते हैं दोस्तों। साथ ही बहुत सारी आपको गुडनेस इस रेमेडी की मिलने वाली है, यानी कि रंगत आपकी एक से दो शेड लाइटर हो जाएगी अगर आप इसका हर हफ्ते में कम से कम एक बार इस्तेमाल कर लेते हैं तो। नहाने के पहले आप इस पैक को लगाएं और जैसे आप नॉर्मली पानी से नहा लेते हैं वैसे आप नहा लें। जब भी आप इस पैक को लगा लेते हैं दोस्तों, तभी आप साबुन का इस्तेमाल उसके बाद ना करें, क्योंकि अगर आप नेचुरल रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं तो उसे हंड्रेड परसेंट नेचुरल रखिए, साबुन इसके बाद आप अवॉइड करें। हफ्ते में कम से कम एक बार भी अगर आप इसे कर लेते हैं तो आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आप दोस्तों चाहें तो इसे लगाकर तुरंत बाद आप हल्के हल्के हाथों से जब मसाज कर लेते हैं, आप इसे पानी से वॉश कर सकते हैं, या फिर अगर आप रखना चाहें तो कम से कम पाँच मिनट तक इसे आप रखें, उसके बाद आप वॉश कर लें। इसे हफ्ते में एक बार लगाने से आपके चेहरे पे रूखापन भी नहीं आएगा और झाइयाँ, पिंपल्स के जो दाग धब्बे होते हैं ना, बिल्कुल हट जाएंगे। जैसे जैसे आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करते जाएंगे ना दोस्तों, वैसे वैसे आपके आसपास वाले आपसे पूछने लगेंगे कि ऐसा आप अपने चेहरे पे क्या लगा रहे हैं कि इतना ज़्यादा निखार आ रहा है आपके चेहरे पे। यकीन मानिए दोस्तों, इतनी ज़बरदस्त रेमेडी है ये। दोस्तों एक बार इस रेमेडी का इस्तेमाल आप करके देखिए, आपको बहुत रेमेडी पसंद आने वाली है। और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।